नमस्कार, Sai Son Study Zone में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज का जो विषय है वो शेरशाह सूरी, जो कि इतिहास के एक किरदार हैं, जो मुग़ल पीरियड भारतवर्ष में रहा, उसके दौरान इनका शासनकाल था। 1540 से लेकर 1545 तक का इनका शासन शासनकाल काफ़ी बेहतर रहा, काफ़ी अच्छा रहा। तो इनके बारे में आज का विषय है, पढ़ाई होगी शेरशाह सूरी के बारे में। तो आइए स्टडी करते हैं। शेरशाह सूरी 1486 से लेकर 1545 ये इनका जीवन काल रहा है। इनके पिताजी का नाम हसन खां सूर और दादाजी का नाम इब्राहिम खान सूर था। शेरशाह सूरी का जन्म पंजाब के होशियारपुर शहर में बजवारा नामक स्थान पर हुआ था। शेरशाह सूरी का जन्म पंजाब के होशियारपुर शहर में बजवारा नामक स्थान पर हुआ था। इनका असली नाम फरीद खान था। फरीद खान इनका असली नाम था। इन्होंने हुमायूं को 1540 में हराकर उत्तर भारत में सूरी साम्राज्य की स्थापना की थी। 1540 में हुमायूं को हराकर उत्तर भारत में इन्होंने सूरी साम्राज्य की स्थापना की थी। पंद्रह में चौसा का युद्ध, जो कि हुमायूं के साथ हुआ था। चौसा बिहार के बक्सर जिला के आसपास का एक क्षेत्र है, एक गांव है, जहां पर यह युद्ध हुआ पंद्रह ईस्वी में हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच, जिसमें शेरशाह सूरी ने हुमायूं को पराजित कर दिया। फिर 1540 में पुनः हुमायूं को हराकर शेरशाह सूरी ने भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया। ये एक शानदार रणनीति रणनीतिकार ये एक शानदार रणनीतिकार, सक्षम सेनापति और प्रतिभाशाली शासक थे। इन्होंने नई नगरीय और सैन्य प्रशासन की स्थापना की थी। नई नगरीय और सैन्य प्रशासन की स्थापना की थी। पहला रुपया जारी किया, भारतीय डाक व्यवस्था को पुनः संगठित किया। पहला रुपया जारी किया, भारतीय डाक व्यवस्था को पुनः संगठित किया तथा अफगानिस्तान में काबुल से लेकर बांग्लादेश के चटगांव तक, काबुल से लेकर बांग्लादेश के चटगांव तक ग्रैंड ट्रंक रोड को बढ़ाया। शेर शाह का मकबरा बिहार के सासाराम में स्थित है, जो कि एक दर्शनीय स्थल है।
आइए एक बार फिर से रिपीट करते हैं। शेरशाह सूरी का जीवन काल 1486 से लेकर 1545 तक था। इनका जन्म पंजाब के होशियारपुर शहर में बजवारा नामक स्थान पर हुआ था। इनका असली नाम फरीद खां था। इन्होंने हुमायूं को 1540 में हराकर उत्तर भारत में सूरी साम्राज्य की स्थापना की थी। पंद्रह में चौसा का युद्ध हुआ, जिसमें इन्होंने हुमायूं को पराजित किया। चौसा बक्सर, बिहार के बक्सर ज़िले के आसपास का एक क्षेत्र है। फिर 1540 में पुनः इन्होंने हुमायूं को हराकर भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया। ये एक शानदार रणनीतिकार, सक्षम सेनापति तथा प्रतिभाशाली शासक थे। इन्होंने नई नगरीय और सैन्य प्रशासन की स्थापना की थी। पहला रुपया जारी किया इन्होंने और भारतीय डाक व्यवस्था को पुनः संगठित किया तथा अफगानिस्तान में काबुल से लेकर बांग्लादेश के चटगांव तक ग्रैंड ट्रंक रोड को इन्होंने बढ़ाया। शेर शाह का मकबरा बिहार के सासाराम में स्थित है, जो कि एक दर्शनीय स्थल है। तो इस प्रकार आज हम लोगों ने शेरशाह सूरी जी के बारे में पढ़ा, जिनका शासनकाल 1540 से लेकर 1545 तक का था, जो कि काफ़ी समृद्ध और बेहतर रहा था। Thank you very much.